उतरपरदेश के जनपत मुरादबाद में उस बग थड़कम मच गया जब पती ने पतनी को गले लगा कर देशी तमंचे से गोली मार कर अपने साथ साथ पतनी को भी मोत के घाट उतार दिया गोली की सूचना छेतरवासियों को लगते ही छेतर में देसत का माहूल बन गया जिसकी सूचना तुरंट पुलिस को दी गई मोके पर पहुची पुलिस ने दोनों के सबों को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भीज दिया है फोरेंसिक टीम जाच में जुट गई है दरसल आपको बता दी कि यह है पूरा मामला कोतवाली बिलारी के खानपर गाउं का है जहां पर देर रात पती पतनी में किसी बात को लेकर जगड़ा हो गया था जिसके बाद पती ने देशी तमंचे से पतनी को गले लगा कर गोली मार दी और एक ही गोली से दोनों पती पतनी की मौत हो गई पती पतनी की मौत से दोनों के परिवार में कोहराम मच गया जिनकी उम्र करीब 38 बर्स है इन दोनों की गोली लगने से मृत्य हो गई है सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुची और परीजनों से बाचीत की तो परीजनों ने बताया कि यह दोनों पती पतनी अक्सर लड़ाई जगडा करते रहते थे बीते कुछ दिनों से इन में और ज्यादा लड़ाई जगडा हो रहा था दिनाग 13 और 14 की रात्री को पुलिस को सुचना मिली कि खानपूर गाउं में बिलाजी थाने में खानपूर गाउं में अनेक पाल उम्र करीब 40 वार्स उनकी पतनी सुमन पाल उम्र करीब 38 वार्स दोनों की गोली लगने से मृत् मृची और परिजनों से बाचीत परिजनों ने बताया हैं जो उनकी बच्चे थे और उनने पूजापाट करके रात को उसको अपनी पतनी को गले लगा और अपनी पत्नी के करब से गोली मारी और जो उनके अनेक पाल को भी उनके सीने को चीरते हुए बहार निकल जूए इससे दोनों की मोग घायलोगे और उनको ऑस्पिटल ले जाएगा जहां उसकी मृत्ति होगी दोना का पोस्ट माड़म करवाये जा रहा है घरवालों से तै आपस का पती पत्मी के माबला होगा कोई जो आज घटा घटी है दोनों का अतम हत्या है या फिर मर्ड़ा की इसका बढ़ा जानकर नहीं है कि आत्म हत्या है अप्छार का मारा पेस्गार नहीं आने जाने का हमारा घर जो सड़क पर है बता पता कैसे लगी जब पता तो ऐसे आज आज आ आ जाए गाओं मारे डोला और हो तो रात ठीक है उसमें से लोगा जा रहे है तो पता लागी एंबुलांस आई लाट में दर आप उलेंज तो लोग यड़े गटे हुए थे तो दो बज़े रहे हो लंशा हो तो पुलिस के बज़े आई पुलिस तो नाठ को तो साइद आई नहीं थी सब्सक्राइब आई कितने बच्चे मेर्तक पर बच्चे है क्या करते हैं मैजदूरी करते हैं आप बाहर करते हैं आप आप